नमस्कार, कारकम्य उपस्तित, आचार्य स्री महासरवन जी, मुनी गान, पुझ्य साद्वी जी गान और सभी स्रत धालू हमारा ये भारत हजारों वर्षों से संतों की, रुशियों की, मुनियों की, आचार्यों की, एक महान परंपरा की धर्ती रहा है काल के थपेडों ने कैसी भी चुनोतियां पेश की हो, लेकिन ये परंपरा वैसी ही चलती रही हमारे हाँ आचार्य वही बना है, जिसने हमें चरैवेती, चरैवेती का मंत्र दिया हमारे हाँ आचार्य वही हुआ है, जिसने चरैवेती, चरैवेती के मंत्र को जीया है स्वेतांबर तेरा पंततों, चरैवेती, चरैवेती की सतत गतिशलता की इस महान परंपरा को नई उंचाई देता आया है आचार्य विक्षू ने शिथिलता के त्याग को ही आध्यात्मिक संकल्प बनाया था आध्यूनिक समय में आचार्य तुल्सी और आचार्य महाप्रग्ने जी से जो प्रारंब हुई महान परंपरा आज आचार्य महास्रमन जी के रूप में हम सब के सामने जीवन्त है आचार्य महास्रमन जी की ने साथ वर्षों में अठारा हजार किलोमेटर की ये पदयात्रा पुरी की है ये पदयात्रा दुनिया के तीन देशों की यात्रा थी इसके जरिये आचार्य स्री ने वसुध है उकुटम कम के भारतिये विचार को विस्तार दिया है इसी पदियात्रा ने देश के 20 राज्यों को एक विचार से एक प्रेरणा से जोड़ा जहां अहिंसा है वहीं एकता है जहां एकता है वहीं अखंडता है जहां अखंडता है वहीं श्रेष्टता है मैं मानता हूँ आपने एक भारत स्रेष्ट भारत के मंत्र को अध्यात्मिक संकल्प के रूप में प्रसारित करने का काम किया है मैं इस यांत्रा के पुर्ण होने पर आचारिय महा स्रमण जी को और सभी अनुयाईयों को स्रद्धा पुर्वक अनेक अनेक बढ़ाई देता हूँ साथियों स्वेतांबर तेरा पंत के आचारियों का मुझे हमेश रासे ही विशेस नेह मिलता रहा है आचारिय तुलसी जी उनके पतधर आचारिय महा प्रग्य जी और अब आचारिय महा स्रमण जी इन सबका मैं विशेस कुर्पापात्र रहा हूँ इसी प्रेम के कारण मुझे तेरा पंत के आयोजनों से जुड़ने का सवभाग्य भी मिलता रहा है इसी प्रेम के कारण मैंने आप आचारियों के बीच ये कहा था कि ये तेरा पंत है ये मेरा पंत है भाईयों भेनों मैं जब आचारी जी महास्रमन जी की इस पध्यात्रा से जोड़ी जानकारी देख रहा था तो मुझे उसमें भी एक सुखत संयोग दिखा आपने ये यात्रा 2014 में दिल्ली के लाल किले से शुरू की थी उस वर्ष देश ने भी एक नई यात्रा शुरू की और मैंने लाल किले से कहा था कि ये नए भारत की नई यात्रा है अपनी इस यात्रा में देश के भी वही संकल्प रहे जन सेवा जन कल्यान आज आप करोणों देश वास्यों से मिलकर परिवर्तन के इस महा यग्य में उनकी भागीदारी की सपत दिलाकर दिल्ली आये हैं मुझे भरोसा है आपने देश के कौने कौने में जन जन में नए भारत की इस नई यात्रा की उर्जा को अनुभव किया होगा उसे साक्षा देखा होगा मेरा आग्रह है कि बदलते भारत के ये अनुभव आप जितना जादा देश वास्चों के साथ साजा करेंगे उतनी ही उन्हें प्रेणा मिलेगी साथियों आच्चायर इस्री ने अपनी इस पधियात्रा में सद्भावना नईतिक्ता और नशामुक्ति एक संकल्प के रुपे समाथ के सामने पेश किया है मुझे बताया गया है कि इस दौरान लाखो लाख लोग नशामुक्ति जैसे संकल्प से जुड़े है यह अपने आप में एक बहुत बड़ा अभियान है आध्यात्मिक दुरुष्टि से देखें तो हम स्वका साक्षातकार तभी कर पाते हैं जब हम व्यशन से मुक्त होते हैं यह व्यशन यह नशा लोब लालच और स्वार्थ का भी हो सकता है जब स्वयम से साक्षातकार होता है तभी स्वयम में स्वर्वम के दर्शन होते हैं तभी हमें स्वार्थ से उपर उठकर परमार्थ के लिए अपने कर्तवियों का बोध होता है साथियों आज आज़ादी के अमरुत महुत्सों में देश भी स्वा से उपर उठकर समाज और राष्ट के लिए कर्तव्यों का आहवान कर रहा है आज़ देश, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के संकल्प पर आगे बढ़ रहा है सरकार एही सब कुछ करेगी, सत्ता ही सब कुछ चलाएगी, ये कभी भी भारत का भाव नहीं रहा है हमारे हाँ, राजसत्ता, समाजसत्ता, अध्यात्मसत्ता, सबकी बराबर भूमि का रही है हमारे हाँ करतव्यही धर्म रहा है मुझे आचारियत तुन्शी जी की एक वाद भी याद आ रही है वो कहते थे मैं सबसे पहले मानव हूँ फिर मैं एक धार्विक व्यक्ति हूँ फिर मैं एक साधना करने वाला जैन मूनी हूँ उसके बाद मैं तेरा पंध का आचार्य हूँ कर्तव्य पत पर चलते हुए आज देश भी अपने संकल्पों में यही भाव दोहरा रहा है साथियों मुझे खुशी है कि आज एक नए भारत के सपने के साथ हमारा भारत सामुहिका की सक्ति से आगे बढ़ रहा है आज हमारी आध्यात्मिक शक्तियां हमारे आचार्य हमारे संथ सब मिलकर भारत के भविश्य को दिशा दे रहे है मेरी प्रार्थना है आप देश की इन अपेशाओं को देश के प्रयासों को भी जन जन तक ले जाने का एक सक्रिय माध्यम बने आज हादी के अमरित काल में देश जिन संकल्पों पर आगे बढ़ रहा है चाहे वो परियावरन का विशे हो पोशन का प्रश्ण हो या फिर गरीबों के कल्यान के लिए प्रयास इन सभी संकल्पों में आपकी बड़ी भूमी का है मुझे पूरा भरोसा है कि आप संतों का आशिरवात देश के इन प्रयासों को और अधिक प्रभावी बनाएंगे और अधिक सफल बनाएंगे इसी भावना के साथ सभी संतों के चरणों में बंदन करते हुए आप सबका रुदय पुर्वक बहुत बहुत धन्यवाद